तो दोस्तो कीवाल है आप सब का मेरा नाव है कॉस्टाफ तरका आप देख रहें कवड़ी गुरू या वनस्टाफ सल्यूशन फोर अल कवड़ी अफडेट्स तो आज हम बात करेंगे गुरू एनलाइसिस के सेकेंड एपिसोड में पढ़ना पायरेट्स के बारे में दोस्तो अगर आपने गुरू एनलाइसिस का फर्स्ट एफिसोड नहीं देखा तो आई बटन पे क्लिक करके देख लीजिए ताकि आपको पता चले कि गुरू एनलाइसिस है क्या तो चलिए खेल दे गवड़ी तो दोस्तो टाइम वेस्ट की ये बगेर मैं शुरू कर रहा हूँ आज का गुरू एनलाइसिस वीडियो तो दोस्तो सबसे पहले हम बात कर लेंगे कि पटना पायरेट्स ने किन किन प्लियर को रीटेन किया है तो दोस्तो उन्होंने परदिप नर्वाल को रीटेन किया है यान तो बात थी कि बात थी में आप सभी को पताऊंगा कि ये किन-किन प्लेयरों के पीछे हाथ दों के पढ़ेंगे ऑक्षिंस में दोस्तों सबसे पहले आता है सचीन शिंगाडे जो के एक लेफ्ट कवर के प्लेयर है उन्होंने दोस्तों मनिश यानि कि जो डिफेंडर राइट कवर के हैं उनको रिट को खरीद सकते हैं या फिर चायद कोई नया प्लेयर भी खरीद सके जैसे कि 2008 के फ्योचर कवर्डी हिरो से या फिर सचीन शिंगाडे के साथ उतना शियोरीटी नहीं है कि उनको खरीदेंगे ही ऐसा कुछ नहीं है फिर भी में बता रहा हूं कि सचीन शिंगाडे को खरीदन अगर खरीद भी नहीं पायत तो यार आटीम का यूज इसके लिए जरूर करेंगे जरूर एक ही आटीम यूज कर सकते हैं बटन वारेट्स क्योंकि उन्होंने चार प्लेयर को रिटेन किया है इसलिए वो अब एक ही आटीम यूज कर पाएंगे ते यार दोस्तों अगर हेडिंग है वो आप एक लिंक है वो वीडियो देख लो तो आपका कन्फ्यूजन दूर होगा तो यार पतना पारेट्स के पास एक ही आटीम है तो वो यूज कर सकती है तो अगर आपको याद होगा आप सीजन 5 में देखोंगे एक दूपला बतला सा प्लेयर था वीज जो क यह थी गुरू अनलाइस पतना पारेट्स के लिए और आउक्षन कभे यह जानने के लिए यार वीडियो देखो हाई बटन के क्लिक करके यार डिस्क्रिप्शन बोक्स में लिंक मिल जाएगी तो यार देखो जरूर वीडियो हर एक तफिक पर वीडियो बना रखी है तो ज चैनल को सब्सक्राइब कीजिए अगर मन नहीं हो रहा तो और वीडियो देख लीजिए चैनल के फिर अच्छा लगा तो जरूर सब्सक्राइब कीजिए यार तो आज के वीडियो बस इतना फिर मिलेंगे गुरू अनलाइस के अगले एपिसोड में प्रूर अनलाइस के अगर में